नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आ गए फिर से आपके सामने कुछ तड़कता भड़कता हुआ एक टॉपिक लेके, और Shiba Inu का झूठ भी पकड़ा गया उस पर भी बात करेंगे। तो ये दो टॉपिक हैं, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिएगा जरूर, क्योंकि मेरा कोई भी टॉपिक ऐसे ही नहीं होता, आपको खूब अच्छी तरह ये चीज़ तो पता है। तो एक तो है ऐसा टॉपिक जिस पर आपको थोड़ा सा लगेगा कि वाकई में ये तो बहुत बड़ा घपला है एक तरह से देखा जाए तो, तो वो भी बताऊंगा। बाकी पहले हम Shiba Inu की थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। वो इसलिए कर लेते हैं कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही एक वीडियो दिया था, वीडियो दिया था हाइप बना के और बेवकूफ बनाया। बिल्कुल हकीकत है साहब, अब तो सातोशी कुसामा का बाकायदा पूरा आर्टिकल ही आ गया कि साहब बिल्कुल हमसे गलती हुई है, अपोलोजाइज उन्होंने किया है काउंटडाउन के ऊपर कि वाकई में ये गलती हुई और हमें ये नहीं करना चाहिए था। मैं पूरा अपना ये आर्टिकल आपको दे रहा हूं, आप पढ़ सकते हैं कि जो काउंटडाउन था वो कोई इतना बड़ा अपडेट नहीं था जिसके लिए आपने इतनी हाइप क्रिएट की। वो एक नॉर्मल सी चीज थी, एक वेबसाइट का अपडेट था, उसके लिए आपने इतनी हाइप क्रिएट कर दी। केवल क्या था, इमोशंस के साथ खेलना। केवल जो इमोशंस लोगों के जुड़े हुए हैं ना, वही तो मैं कहता हूं cryptocurrency में हो तो भाई दिल मत लगाओ, क्योंकि ये डेवलपर है ना, पूरे चोर हैं ये, ये अपना फायदा देखेंगे, आपके बारे में नहीं सोचेंगे। अब यहां पर क्या हुआ है, BONE में बहुत लोगों का नुकसान हो गया, केवल BONE में, क्योंकि जो लोगों को उम्मीद थी SHIBARIUM की थी कि SHIBARIUM आएगा, उसके लिए लोगों ने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट जो है BONE में कर डाला और वहां क्या, वहां से प्राइस सीधा नीचे आया, तो वहां पर लोगों का नुकसान बहुत हुआ। और आज इतना ट्रोल कर दिया सातोशी कुसामा को कि आखिर उसको फिर ये माफी मांगनी ही पड़ी। जो ये Twitter पर ट्रेंड करवाया, ये गलती थी हमारी, ये नहीं करना चाहिए था। तो कहीं ना कहीं अब आपको ये चीज समझ में आ जानी चाहिए कि ये कुछ भी कर सकते हैं, आपके इमोशंस से उनको कोई लेना देना नहीं है। जब इमोशंस से लेना देना नहीं है तो आपके नफा नुकसान से उनको क्या लेना देना है। लेकिन ये हुआ क्यों? क्यों कि आज जब उनको अच्छी खासी खिंचाई की गई, जब ट्रोल किया गया कि भाई ये सब क्या ड्रामा था, सबको ये उम्मीद थी कि शायद SHIBARIUM आ गया, लेकिन आपने ये क्या किया। लेकिन तब सातोशी कुसामा को ये समझ में आ गया कि नेगेटिव ज्यादा जा रहा है मामला बजाय पॉजिटिव होने के। तो ये क्या था, इमोशंस के साथ खेलना। तो कहीं ना कहीं मैंने तो आपको पहले ही वीडियो में ये चीज बता दी थी कि केवल बेवकूफ बनाया गया है, लेकिन वो ये ना, हमारे कुछ प्रेमी हैं, Shiba Inu प्रेमी, जो आंखें खोलना ही नहीं चाहते। भाई थोड़ी बहुत आंखें खोलो, ज्यादा अच्छा रहेगा। और उसी के लिए आज मैंने दूसरा टॉपिक आपके लिए तैयार किया है। वैसे मैं शायद ये टॉपिक आपको अभी ना देता, लेकिन आज जो ये Shiba Inu में जो चीज हुई ना, उसी के लिए मैंने आपको दूसरा टॉपिक जो अब आगे शुरू करूंगा इसीलिए दिया कि आपकी आंखें खुलनी चाहिए भाई। जो आप आंखें बंद करके या बिल्कुल हमारे यूट्यूब भाइयों ने जो दिमाग में भर दिया है करोड़पति करोड़पति, तो शायद आपकी थोड़ी आंखें खुल जाएं। इसीलिए मैंने आपके लिए ये थोड़ी छानबीन करी कि आखिर और cryptocurrency में क्या है, जरा पता तो किया जाए। तो वही टॉपिक एक आपके सामने रखा। तो अब मैं जो आपको टॉपिक देने वाला हूं वो टॉपिक है, देखिए, अब तक कितने स्कैम टोकन आए और कितने लोग बर्बाद हुए इस स्कैम में, cryptocurrency में, वो चीज आपको समझाता हूं। एक देखिए, मैं आपको थोड़ा सा सनवाइज देता हूं, 2020, 2021 और 2022, ठीक है, 3 साल में देता हूं। 2020 में जो है लगभग 1548 स्कैम टोकन ही आए थे, ज्यादा कुछ नहीं था, बहुत मामूली सा था, ज्यादा स्कैम नहीं हो, 1548 कोई बहुत बड़ी बात नहीं, छोटा स्कैम, ठीक है। लेकिन 2021 में बढ़कर वही स्कैम टोकन 83,368 पे पहुंच गए। यानी यहां स्कैमरों को यह लगने लगा कि अच्छा खासा फायदा है, जाके बेवकूफ बनाओ, हाइप क्रिएट करो, प्राइस को ऊपर लेके जाओ, पैसा आ जाए, निकल के भाग जाओ। वही हुआ। अब 2022 में तो हद ही कर दी, 1,17,629 स्कैम टोकन आए और अभी भी ये 10 दिन अभी बाकी हैं दिसंबर में, जब तक का डाटा है मैं तब तक की बता रहा हूं। तो 1 लाख से ज्यादा तो 2022 में आ गए स्कैम टोकन। तो ये क्या था? ये गलती यहां स्कैमरों की नहीं थी, गलती हम लोगों की थी। होता क्या है, हमने देखा अरे पंप हो रहा है, पंप हो रहा है, जाके आंख बंद करके गिर पड़े। कुछ हमारे यूट्यूबर भाई भी ऐसे हैं, पैसा दिया उसको क्या कहते हैं प्रमोट कराया, और हमारे भाई तो कुछ हैं ही आंख बंद करके गिर पड़ते हैं, क्योंकि फलाने ने बताया है इसलिए, क्योंकि फलाना तो जैसे भगवान का भाई है, वो सही बताएगा जो बताएगा। उन्होंने प्रमोट किया, जाके हम जैसे भाइयों ने पैसा लगा दिया, प्राइस ऊपर गया, स्कैमर लेके निकल गया। अब न तो यूट्यूबर आपको कोई जवाब देगा और आप किसके पास जाएंगे, काम खत्म। तो ये हुआ साहब, 3 साल में इतने टोकन फर्जी आ चुके हैं। अब मैं आज अभी भी देख लीजिए, जो हमारे बड़े-बड़े यूट्यूबर भाई हैं अभी भी प्रमोट कर रहे हैं। मुझे ये समझ में नहीं आता यार, मार्केट बिल्कुल वो कहते हैं नीचे पड़ा हुआ है और उसमें भी आप प्रमोशन कर रहे हो टोकन्स का, नए टोकन का प्रमोट कर रहे हो आप, भाई क्यों? कम मार्केट यार कम से कम ठीक हो कि अच्छी हालत में हो तब तो ठीक है चलता है, क्योंकि आप उस टाइम तो किसी में भी पैसा डालो पैसा बनता है। लेकिन एक बियर मार्केट में जहां वो कहते हैं कि बीटीसी की भी सांस फूल रही है अभी, वहां पर आप एक नए टोकन्स का प्रमोट कर रहे हो। हमारे बड़े-बड़े यूट्यूबर भाई ये काम को कर रहे हैं, अभी भी लगे हुए हैं प्रमोट करने में। तो वही चीज मैंने सामने रखी कि इतने टोकन फर्जी आ चुके हैं साल बाई साल। अगर एक एवरेज बताऊं तो लगभग 350 टोकन पर डे फर्जी आते हैं, पर डे। अब उसमें से होता यह है कि कुछ लॉन्च हो पाते हैं, कुछ नहीं हो पाते हैं, कुछ अपना बस छोटा मोटा वहीं लोकल कम्युनिटी में उन्होंने अपना क्या कहते हैं किया खेल और निकल गए। लेकिन ये पता कैसे चलता है? ये पता चलता है किसी भी ब्लॉकचेन पे तो आप बनाओगे ना, देखिए टोकन कोई बहुत वो कहते हैं रॉकेट साइंस नहीं है, टोकन आप भी बना सकते हो, टोकन कोई भी क्रिएट कर सकता है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आप चाहो 25 टोकन क्रिएट कर लो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन होता क्या है, ये टोकन कहीं ना कहीं आप किसी न किसी ब्लॉकचेन पे क्रिएट करेंगे, उसी से ये डाटा मिल जाता है कि भाई कितने टोकन क्रिएट हुए। अब वो कुछ जैसे डेक्स पे आए, कुछ अपने सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर आए, तो जो सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे आते हैं उनका थोड़ा सा ज़्यादा बोलबाला हो जाता है, वो मालूम पड़ जाता है। तो जैसे आजकल अपना जो है इक्कीस साढ़े इक्कीस हज़ार के आसपास cryptocurrencies हैं जो रजिस्टर्ड हैं, जो मालूम है कहाँ इतनी जो है हमारे पास मार्केट में घूम रही हैं। लेकिन बहुत सी ऐसी होती है जो डेक्स से आकर वहीं के वहीं खत्म हो जाती हैं और पता ही नहीं चलता। तो ऐसे ही हुआ है कि लगभग इतने टोकन्स आए और चले गए, पता भी नहीं चला। कुछ पता भी चला तो किसी ने क्या उखाड़ लिया, सीधी सी बात है, वो तो लेके चले गए। इसमें जो है ज्यादा सबसे ज्यादा जिस ब्लॉकचेन का यूज किया गया वो था bnb चेन, यानी कि बाइनेंस की चेन, लगभग 12% इसका फ्रॉड के लिए इस्तेमाल किया गया। और इथेरियम चेन का इस्तेमाल किया गया 8%, यानी और भाई ब्लॉकचेन भी तो कमी नहीं है ना, बहुत ब्लॉकचेन है, सब पे बने हैं तो, लेकिन सबसे ज्यादा इन दो चेन्स पर ही उनका एक तरह से निर्माण हुआ। तो आपने शायद अब ये चीज अच्छी तरह समझ ली कि इतने टोकन्स आए और चले गए, हमें और आपको लूट गए। अब कितने लोग लुटे वो भी सुन लीजिए, कितने कितने लोग और किस किस में लुटे हैं। बाईस हजार लोग लुटे उस टाइम पर जब एमटी गॉक्स एक्सचेंज था वो डूबा था, वो कोलैप्स हुआ था। एक अप्रोक्स डाटा है, मैं भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो लगभग बाईस हजार लोग तो उस टाइम डूबे, जब ये बहुत अर्ली स्टेज की बात है। एमटी गॉक्स कोई अभी का नहीं था, बहुत पुराना एक्सचेंज था, उस टाइम का सबसे बड़ा एक्सचेंज था जब ये कोलैप्स हुआ था। तो उस टाइम पे बाईस हजार लोग कंगाल हुए। चालीस हजार लोग किसने बर्बाद किए? टेरा लूना ने। टेरा लूना सबको पता है, नौ हजार से और कहां आ गया सबको अच्छी तरह पता है कि इसको कौन भूल सकता है। तो टेरा लूना ने लगभग अप्रोक्स चालीस हजार लोगों को चूना लगाया। उसके बाद एक लाख पचानवे हजार लोगों को चूना लगाया किसने? वॉयजर में, जो आज सुबह की मेरी न्यूज थी कि बाइनेंस ने उसको एक्वायर कर लिया है। तो कम से कम चलिए एक लाख पचानवे हजार लोगों का शायद अब कुछ भला हो जाएगा, लेकिन अभी तक तो ये एक लाख पचानवे हजार लोग बर्बादी थे। उसके बाद पांच लाख बहत्तर हजार लोग किसने बर्बाद किए? ब्लॉकीफाई ने। ये भी बैंकरप्ट हुआ, अभी रिसेंटली की बात है, क्योंकि एफटीएक्स के बाद यही सब ड्रामा हुआ है, ठीक है। तो ये भी अभी ज्यादा पुराना केस नहीं है, बहुत नया केस है। उसके बाद छह लाख लोग जो है सेल्सियस ने बर्बाद किए, ये भी बैंकरप्ट हुआ, ये भी लेके बैठ गया सबका। उसके बाद एक मिलियन प्लस, एक मिलियन से ज्यादा ही लोग जो है किसने बर्बाद किए? एफटीएक्स कोलैप्स ने। तो अब इतने लोग क्यों बर्बाद हुए? क्या हमारी हमारी गलती थी? क्या इन्वेस्टर की गलती थी? नहीं, इन हरामखोरों की वजह से। ये सब हरामखोरी थे, हराम की खाने वाले थे ये, इनकी वजह से एक मेहनत करने वाले इंसान का पैसा डूबा। सबसे बड़ा जो इसमें हिस्सेदारी थी वो थी 1.93 मिलियन स्कैम टोकन्स की, यानी कि इसके बाद जो सबसे ज्यादा जिन लोगों को लूटा गया वो थे एक 1.93 मिलियन किन्होंने जो स्कैम टोकन आए और चले गए लेके, उनका कोई अता पता नहीं। तो ये था साहब कुछ हिसाब किताब जो स्कैम हुआ केवल 3 साल में, जबकि 2020 में कोई खास नहीं था। आप अगर हिसाब से देखें तो 2020 में केवल 1548 ही लोग स्कैम टोकन आए थे केवल, तो ज़्यादा स्कैम वहां पर नहीं हुआ। जो स्कैम हुआ 2 साल में हुआ है, क्योंकि ये जो हाइप क्रिएट हुई थी ना, उस हाइप की वजह से लोग अंधे हो गए, लाल वो कहता है, लालच आ गया कि रातों रात करोड़पति बनते हैं। दूसरा, हमारे यूट्यूब पे बहुत से हमारे ऐसे इन्फ्लुएंसर हैं जो 24 घंटे करोड़पति बनाते हैं, बजाय इसके कि यार पहले देख तो लो कि हम क्या करवा रहे हैं। तो ये डाटा कुछ ऐसा था जो सिर्फ आखी आपके वो कहते हैं आंखें खोलने के लिए मैंने रखा है कि जितना आपको हरा हरा cryptocurrency में नजर आता है ना, उतना हरा हरा है नहीं, ये दिखाई ज़्यादा देता है, बाकी अंडरग्राउंड बहुत कुछ काला है। तो थोड़ा सा जो जो काला है ना अंडरग्राउंड, उसको भी देख के चलिए। इसीलिए कहता हूं कि किसी भी यूट्यूबर के कहने से एक पैसा मत लगाइए। आपको अगर इन्वेस्ट करना है तो आप चाहे कितने भी चैनल देखो, कितने भी देखो, नॉलेज एकत्र करो, नॉलेज लो जितनी ले सकते हो, उसके बाद आप जो है इन्वेस्ट करो। सीधी सी बात, अगर आप ये समझ लोगे तो cryptocurrency में सक्सेस हो जाओगे। अगर आप ये नहीं समझोगे, हमेशा आप उसी में रहोगे कि मुझे कहीं से हिंट मिल जाए, मुझे कोई फ्यूचर कॉल मिल जाए, तो भाई साहब आपको एक दो कॉल में चलो प्रॉफिट हो भी जाएगा, लेकिन एक दो के बाद आपके अंदर जो लालच पैदा होगा ना, वो आपको तीसरी कॉल में बर्बाद कर देगा। ये फैक्ट है, आप खुद आजमा लेना। जो मैंने कहा है आप कमेंट सेक्शन में बताना क्या मैंने गलत कहा है, क्या आपको दो तीन कॉल में फायदा होने के बाद तीसरी कॉल में नुकसान होगा और वहां आप लालच में सारा बर्बाद कर बैठोगे, फिर क्या करोगे आप यूट्यूबर्स को भला बुरा बोलोगे। अब यहां पर गलती आपकी है कि आप खुद कुछ नहीं करना चाहते, आप सीखना क्यों नहीं चाहते। तो इसीलिए मैंने आपको डाटा सामने रखा है कि आप किसी के भी कहने सुनने में मत आओ, जो करना है अपनी नॉलेज के हिसाब से करो। तो नॉलेज लो यार, 50 जगह से लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये केवल ये कहते हैं आपकी आंखें खोलने के लिए मैंने ये डाटा आपके सामने रखा। तो बाकी भाई जो लोग Shiba Inu से दिल लगा के बैठे हैं, भाई मैं तो कहता हूं थोड़ी बहुत आप भी आंखें खोल लो। आज सातोशी कुसामा ने माफी मांग के ये चीज़ साबित कर दी कि उसको आपके इमोशंस से, आपके नफा नुकसान से कोई लेना देना नहीं है। फिर भी अंधे हो तो पट्टी और बांध लो, मैं तो ये कहता हूं, सीधी सी बात है। बाकी एक क्वेश्चन का जवाब और देना चाहूंगा। कई बार वैसे मैं उसको earn with Rohitash चैनल पर इसका जवाब दे चुका हूं, लेकिन इस पर भी कई सारे पूछ रहे हैं, तो चलो इस पर भी दे देता हूं। भाई क्या आपने दूसरा चैनल क्यों बनाया? कि देखिए ये जो यूट्यूब है ना, ना तो मेरा है ना मेरे पिताजी का है।
इसके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ये कभी भी कोई भी गाइडलाइंस भेज के और चैनल को डिलीट कर देता है। जीता जागता उदाहरण आपको बनाता हूं। एक अभी हमारे एक यूट्यूबर भाई हैं, उसका चैनल का वो डिलीट कर दिया, अच्छे खासे सब्सक्राइबर थे, बेचारा जीरो हो गया बिल्कुल। बैकअप के लिए कोई ये चैनल रखा नहीं था। तो भाई मैंने तो देखिए जो दूसरा चैनल बनाया वो बैकअप के लिए बनाया है कि आपसे मेरा रिश्ता जुड़ा रहे। खुदा ना खास्ता मैं नहीं चाहता कि ऐसा कभी हो जाए, लेकिन टेक्निकल है, कुछ भी हो सकता। तो इसलिए मैंने अपना दूसरा चैनल बैकअप के लिए रखा हुआ है कि आपके साथ मेरा लगाव हमेशा लगा रहेगा, जुड़ाव हमेशा बना रहेगा। इसीलिए कहता हूं कि आप उस चैनल को देखो या नहीं देखो, लेकिन सब्सक्राइब जरूर कर लो। किसको? earn with Rohitash चैनल को। तो प्लीज आप उसको जरूर सब्सक्राइब करें, कि इसलिए कि हम आपस में जुड़े रहें अगर कभी कोई इस तरह की घटना होती है तो। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि earn with Rohitash चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारा और आपका जुड़ाव हमेशा जुड़ा रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।